आज मैं आपके साथ एक बहुत ही अच्छा potato face pack share कर रही हूँ, जो कि ना केवल आपके चेहरे से jhuriyan झाइयाँ ख़त्म करेगा, बल्कि आपके चेहरे को बहुत ही ग्लोइंग और फेयर बना देगा। सबसे पहले आपको एक आलू लेना है। आलू तो इजीली हम सभी के किचन में मिल जाता है और इस आलू को आपको छील लेना है और छीलने के बाद चाहें तो आप ग्रेट कर कर या फिर इसे मिक्सी के जार में डालकर पीस कर जैसे भी चाहें वैसे इसका रस निकाल कर तैयार करें। तो यहाँ पर ये मैंने आलू का रस पहले से ही निकाल के रखा हुआ है। ये देखिए एक आलू का रस है। अब आपको इस आलू के रस में डालना है दही। तो मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच दही। दही में ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती हैं कि ये हमारी स्किन से दाग धब्बों को रिमूव करता है, स्किन को फेयर, ग्लोइंग, स्पॉटलेस बनाकर बहुत ही अच्छी शाइन देता है। अब आप इसमें डालें एक चम्मच बेसन। बेसन में ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती हैं कि ये हमारे रंग को निखारता है, हमारी स्किन पर जो भी dead cells, black heads, white heads होते हैं उन्हें रिमूव कर देता है और हमारे रंग को बहुत ही साफ़ कर देता है। तीनों ही चीज़ों को बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। अगर आपके चेहरे पर बहुत ज़्यादा काले दाग धब्बे हैं, आपके चेहरे पर jhuriyan झाइयाँ नज़र आती हैं और आप एक्ने और पिंपल्स से बहुत परेशान हैं, तो अब आपको बिल्कुल घबराना नहीं है, क्योंकि ये रेमेडी आपकी स्किन से रिलेटेड सारी प्रॉब्लम्स को ख़त्म कर देगी। देखिए, इन सब चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद आपको क्या करना है, आपको इसमें डालना है आधा चम्मच शहद। शहद हमारे स्किन पर एक बहुत ही अच्छी शाइन लाता है। शहद हमारी स्किन से काले दाग धब्बों को इजीली रिमूव करता है, स्किन को लाइटन, टाइटन, ब्राइटन बनाता है, हमारी स्किन को बहुत ही अच्छे से मॉइस्चराइज करता है और स्किन में नमी बनाए रखता है। शहद को भी इसमें अच्छी तरीके से आपको मिक्स कर लेना है। अब ये आपका facepack तैयार हो चुका है। इस facepack की सबसे अच्छी बात यह है कि इसे ऑल स्किन टाइप लोग लगा सकते हैं, बॉय गर्ल सभी इसे अपने फेस पर लगा सकते हैं। अब इसे आपको कैसे लगाना है वो मैं बताती हूँ। देखिए, आप इसे इस तरह हल्के हाथों से मसाज करते हुए अपनी स्किन पर लगाएं। आपको फेस पर, नेक पर अच्छी तरीके से इस तरह हल्के हाथों से मसाज करनी है। आपको कम से कम 10 मिनट तक इस तरह मसाज करनी है। इस तरह जब हल्के हाथों से आप मसाज करेंगे तो आपकी स्किन पर जो भी डेड सेल्स हैं, ब्लैक हेड्स हैं, वाइट हेड्स हैं, वो रिमूव हो जाएंगे। पोर्स एकदम क्लीन हो जाएंगे, चेहरा बहुत ही साफ हो जाएगा, सारे दाग धब्बे आपकी स्किन से ख़त्म हो जाएंगे, आपकी स्किन बहुत ही ग्लोइंग और फेयर बन जाएगी, चेहरे पर बहुत ही अच्छी चमक आ जाएगी और चेहरे पर कसावट आएगी, jhuriyan झाइयाँ ख़त्म हो जाएंगी। जब आप इसे रेगुलर इस्तेमाल करेंगे तो धीरे धीरे सारे दाग धब्बे भी ख़त्म होने लगेंगे। आपको इसे वीक में कम से कम दो बार लगाना है। इस तरह मसाज करने के बाद आप इसे इसी तरह अपनी स्किन पर छोड़ दीजिए 10 मिनट के लिए और 10 मिनट बाद फिर आप नॉर्मल वाटर से धोकर इसे साफ़ कीजिए। इस रेमेडी के इस्तेमाल से jhuriyan झाइयाँ बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगी और स्किन बहुत ही जवां बन जाएगी। अगर आपको ये रेमेडी पसंद आई तो लाइक, कमेंट, शेयर करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, ऑल पर क्लिक करें।